हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो आज है आप लोगों का target day 3। मैं आप लोगों को कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझाने वाला हूं कि इस बार सिलेक्शन लेना इतना ज़्यादा आसान है, इससे ज़्यादा आसान सिलेक्शन लेना कभी नहीं रहा होगा जितना आसान इस बार सिलेक्शन लेना है। देखो वो उसके पीछे रीजंस हैं और मैं उन रीजंस को भी बताऊंगा। फिलहाल इतना जरूर बता देता हूं कि अगर कोई भी स्टूडेंट डेली टारगेट्स कंप्लीट करता है तो वो ये मान के चले कि अपने रोज 2 से 3 मार्क्स वो इंक्रीज कर रहा है अगर वो इन टारगेट्स को कंप्लीट करता है तो। और ये लॉजिकल है बिल्कुल, इसके पीछे फैक्ट है, ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं मैं, आपको अभी पता चल जाएगा। आप टारगेट उठा के देख लो यार, डेली आपके पास जो टारगेट जाते हैं आप मान के चलिए कि उसमें 2 से 3 मार्क्स का रोज डेली कंप्लीट हो रहा है। ऐसे ही टारगेट के रिजल्ट नहीं आते। आप खुद देखो, यहाँ पे आप चैप्टर्स को उठा के देख लो, बाकी चीजों को उठा के देख लो, यहाँ पे 3 से 4 नंबर का मिलेगा। मैं तो 2 से 3 बोल रहा हूं, लेकिन 3 से 4 नंबर का डेली टारगेट आप लोगों को मिलता है और बड़े आराम से। इसी वजह से बच्चे के मार्क्स इंक्रीज होते जाते हैं अगर वो सिर्फ इन चीजों को भी बहुत अच्छे से फॉलो कर लेता है तो। मैं ऐसे ही नहीं बोलता हूं, आपके पीछे इसके पीछे लॉजिक है। आप देखना, अभी मैं बता रहा हूं, खुद देख लो आप। ऊपर जीके दे दी, इंडियन बेस्ट प्लेयर दे दिए, प्रमुख राजवंशों के शासक दे दिए, यहाँ पे किन सिटीज के नाम चेंज हुए। अगर मान लो इसमें से भी नहीं क्वेश्चन फंस रहा है तो आप ये मान के चलिए एनसीईआरटी का एक चैप्टर आ गया बल तथा गति के नियम, वहां से क्वेश्चन एक ना एक फंसता ही फंसता है। उसके अलावा एलिमेंट्स दे दिए, यहाँ पे विभिन्न पदार्थों की स्थिति एवं कारण दिया है, मैं समझाऊंगा अभी, ठीक है। आप मीन मोड वाले चैप्टर से 1 से 2 क्वेश्चन हर बार मिलते ही मिलते हैं, वाटर एंड मिरर इमेज से 1 से 2 क्वेश्चन मिलता ही मिलता है, और एक प्रीवियस ईयर सेट लगाना है ऑफलाइन। तो आप क्या समझ रहे हो कि यहां से 2 से 3 नंबर का डेली टारगेट नहीं है? और इस टाइम पे भी अगर आप अपने टारगेट कंप्लीट करने के लिए जी जान नहीं लगा रहे हो ना, तो भाई मैं क्या बोलूं, वो आप समझदार हो खुद क्या हो सकता है, ठीक है। बच्चे का आज एक मैसेज आया, अभी मैं कमेंट होगी तो यहां पे लगा दूंगा कि 0.3 से उसको क्या मिल रह गया था वो अच्छी पोस्ट के लिए, उसे अभी ट्रैकमैन है और वो चेंज करना चाह रहा है कि ट्रैकमैन को चेंज कर लूं। मैं ये नहीं कह रहा कोई जॉब बुरी है, ट्रैकमैन की भी बहुत अच्छी जॉब है, सब कुछ है। जिसके पास रोजगार नहीं है उसके लिए तो ट्रैकमैन भी बहुत अच्छा है, 30-35 हजार रुपए मिल रहे हैं। लेकिन जिसको जॉब मिल गई है वो सोच रहा है कि अगर मेरे 0.3 मार्क्स और बढ़ जाते तो मैं क्या कर सकता था, ठीक है। और ये सब कैसे होगा? प्रैक्टिस से होगा, पढ़ने से होगा। ऐसे नहीं जैसे मैं आप लोगों को कहता हूं कि भाई हर हफ्ते टेस्ट लगवाते हैं, हम टेस्ट ऐसे ही नहीं लगवा रहे। और यहाँ एक चीज़ और मुझे याद आ गई टेस्ट की बात से, अगर अभी किसी बच्चे के पास टेस्ट सीरीज नहीं है, मैं इसके रिगार्डिंग अभी बिल्कुल अलग से वीडियो बनाने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि भैया कहां से परचेज करनी है, एनालिसिस कैसे करना है, तो मैं क्वेश्चन शो करके, मतलब क्वेश्चंस दिखा के आपको कि हाँ भाई इस क्वेश्चन में से क्या क्या नोट करना है, अगर ये वाला क्वेश्चन आ रहा है तो आपको क्या नोट करना है, इस तरह से मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। फिलहाल मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, इस समय अगर कोई टेस्ट सीरीज परचेज कर रहा है तो वैसे वो 399 की होती है, आप सबको पता है।
119 उसमें से ऑफ होता है, मतलब 280 की टेस्ट सीरीज इस टाइम पे आप लोगों को मिल रही है, ठीक है। 280 की टेस्ट सीरीज के साथ आपको 2500 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वो प्रोवाइड करवा रहे हैं। एक बुक है जो आप लोगों को वो बुक भी उसके साथ फ्री मिल रही है। तो अगर जिनके पास नहीं है उनके पास इस समय बेस्ट चांस है। टेस्ट सीरीज लगाना कंपलसरी है, आप अभी मत लो चाहे, लेकिन अगले सैटरडे से पहले ले लेना, क्योंकि हम हर संडे को 2 टेस्ट लगाते हैं, ठीक है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आप लेना ना लेना मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन भाई अगर मार्क्स बढ़ाने हैं, देखो एक बच्चा है जिस बच्चे को पता है कि मेरे को हर संडे 2 टेस्ट लगाने हैं, तो वो, और वो देखा है कि उसने पिछली बार मेरे 55 नंबर थे, तो वो बच्चा पूरे 4 दिन बहुत अच्छे से पढ़ता है, क्योंकि हम चलते हैं 4:2:2:1 पे। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, हम स्टडी करते हैं इस प्लान पे, 4 दिन पढ़ते हैं, 2 दिन रिवीजन करते हैं, 1 दिन हम एनालिसिस करते हैं। जैसे आपने कल एनालिसिस किया होगा, मतलब आज के दिन आपने एनालिसिस किया होगा, कल आपने 2 टेस्ट दिए। अब एक बात बताओ, एक बच्चा है जो 4 दिन पढ़ रहा है, 2 दिन रिवीजन कर रहा है, फिर वो टेस्ट देके एनालिसिस कर रहा है। एक बच्चा है जिसने सिर्फ और सिर्फ टारगेट पूरे किए, तो ना तो वो मन से टारगेट पूरे करता है, ना वो मन से रिवीजन करता है, क्योंकि उसके आगे कोई एम नहीं है, उसके आगे कोई लक्ष्य नहीं है कि क्या वो पेपर देगा नहीं देगा। आपके सामने एक एम होता है हर हफ्ते, और जिस बच्चे के सामने एम पड़ा है कि मुझे पिछली बार 55 थे, इस बार 60 करने हैं, तो वो अपने इन 4 दिनों को भी बहुत अच्छे से यूटिलाइज करता है, इस 2 दिनों का जो रिवीजन है इसे भी बहुत अच्छे से यूटिलाइज करता है। इसके बाद जो एक दिन बचता है उसके पास रिवीजन वाला, उसको भी वो बहुत अच्छे, रिवीजन कह रहा हूं एनालिसिस वाला, इस दिन वो 200 क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से एनालाइज करता है। तो समझ आ गई, इसलिए टेस्ट सीरीज की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। बाकी आपकी मर्जी है, आप लेना चाहो लो, नहीं लेना चाहो मत लो, लेकिन इस टाइम 100-200 रुपये बचा के आप अपना नुकसान करोगे, बाकी मुझे नहीं पता है। फिलहाल हम बात करते हैं टारगेट्स की, कि आपके टारगेट्स क्या क्या हैं। एक बात और मैं बता दूं, देखो वीडियो तो लंबी इसलिए होती है क्योंकि अगर मैं इसके बारे में थोड़ा थोड़ा भी बोलूंगा ना, तब भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि भाई टाइम तो लगेगा उसे बोलने में, ऐसे तो है नहीं कि ये एक मिनट में सब कुछ खत्म हो जाएगा, इसके बारे में बोलने में भी टाइम लगता है। इससे पहले मैं हाँ कैसे बता रहा था, फिलहाल आप लोगों को इतना बता देता हूं कि देखो 1,03,000 जॉब है, मतलब अगर आपके फॉर्म डले हुए हैं 130 करोड़ मान लो, ठीक है, 1.5 करोड़ फॉर्म डला हुआ है, जिसमें से 130 में से उम्मीद है कि 1 करोड़ बच्चा ही पेपर देगा, इससे ज्यादा पेपर नहीं देगा, ठीक है। 1 करोड़ अगर बच्चा पेपर भी दे रहा है ना, 1 करोड़ भी कितना होता है, 1 करोड़ 100 लाख, 100 लाख ही होता है ना, मुझे ज्यादा पता नहीं है, बता देना, ठीक है। 100 लाख अगर 1 करोड़ होता है तो आपकी वैकेंसी 1 लाख, मतलब एक वैकेंसी पे 100 बच्चे हैं, कोई बहुत बड़ा कंपटीशन आपके सामने नहीं है। 1 लाख वैकेंसी बहुत बड़ी वैकेंसी होती है। पिछली बार इससे ज्यादा स्टूडेंट थे और वैकेंसी भी कम थी, कट ऑफ का आपको पता ही है। और फिर पिछली बार की क्रीम आप लोगों को पता है छटी चुकी थी भाई, पिछली बार वहां पे भी लग गए लड़के, Group D में भी लग गए, एएलपी में लग गए, जेई में भी लग गए। पिछली बार के Group D का अलग रोल था, लेकिन इस बार की Group D का अलग है। अगर आपने हिम्मत की है ना तो फिर इस हिम्मत को बहुत अच्छे से लगा दो। अब मतलब घर बैठने से, चुप रहने से, बीच बीच में पढ़ लेने से, 2 दिन पढ़ लेने, ऐसे काम नहीं होगा। या तो मैं वही कह रहा हूँ ना, या तो भाई तुम अभी छोड़ के चले जाओ कि यार मुझे नहीं करनी तैयारी, और अगर करनी है तो फिर दिल लगा के तैयारी करो ना। ये क्या होता है बीच में लटकने, मतलब बीच वाले का कहीं कुछ होता है, 2 नाव में पैर रख रहे हो, 10 नाव में पैर रख रहे हो, उनसे कुछ नहीं होना। बीच में अटकोगे तो दिक्कतें आएंगी आएंगी, बीच में मत अटको, या तो फिर निकलो। मतलब तैयारी कर रहे हो तो अच्छे से अच्छा, उस तैयारी का क्या फायदा जब आपको पता है कि भैया बैक लग जाएगी, 0.3 से रह गए, 0.2 से, अरे 0.23 का तो सबसे ज्यादा दर्द होता है, इससे अच्छा तो आप पढ़े ही ना होते। 10 नंबर से रह जाओगे ना तो खुशी होगी, लेकिन अगर 0.1 या 0.2 से रह गए ना तो पूरी जिंदगी आप लोगों को रहेगा यार 0.2 से रह गया था, 0.1 से रह गया था। और जो लड़के अच्छी पोस्ट चाहते हैं कि उन्हें अच्छी पोस्ट मिल जाए, तो आप देखो 0.1 से मान लो उसकी कट ऑफ गई 73.4 और आपके मार्क्स थे 73.3, आपको वो वाली पोस्ट ना मिलकर ट्रैकमैन की पोस्ट मिल गई, क्या करोगे? पूरी जिंदगी जब भी जॉब करने जाया करोगे कोसा करोगे कि यार थोड़ा सा और पढ़ लेता तो वो हो जाता। तो इस टाइम पे जहां से भी मार्क्स खींचे जा रहे हैं, चाहे वो बुक से हो चाहे किसी भी चीज़ से, और मान लो आपके पास ज़्यादा भी बुक्स हैं, वैसे बुक्स का ढेर नहीं लगाना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा भी बुक्स हैं तो सिर्फ वहां से अपने काम का कंटेंट पढ़ो, फालतू कंटेंट मत पढ़ो। ये मतलब नहीं है कि मेरे पास इतनी मोटी बुक है तो मैं सारी पढ़ूंगा, सिर्फ काम की चीज़ें पढ़ो। अपने 2018 के Group D के जितने क्वेश्चंस हैं उसमें से एक भी क्वेश्चन मत छोड़ो, बाकी आप जितना मन करे लगाओ मत लगाओ, कुछ फायदा नहीं है। RS Agarwal के एग्जाम्पल के साथ आप अपने प्रीवियस ईयर 2018 में जो आए हैं, बहुत सारे सेटों में पेपर हुआ है, जो आपके लेवल के क्वेश्चंस थे उसने सारे रखे हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को लगाइए, आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। ठीक है, चलिए यहाँ देखिए स्टैटिक जीके में मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए रखा है रिमेनिंग इंडियन बेस्ट प्लेयर्स। तो जो बेस्ट प्लेयर्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, बेस्ट प्लेयर से लगातार क्वेश्चंस पूछता है, वो एक ना एक क्वेश्चन पूछ ही लेता है। ठीक है, तो रिमेनिंग जो रह गए हैं वो आप लोगों को करने हैं, मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा ही PDF। Telegram group पे सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है, सबको पता है। कल टेस्ट सीरीज वाली वीडियो आई, मत देखो, पता चल जाएगा। जो 7000 बच्चों ने देखा ना, जो हमारे साथ पहले से जुड़े हैं ना, हमने 150-150 मतलब 1,500-1,500 व्यूज पे भी वीडियो प्रोवाइड कराई। लेकिन जो वो बच्चे थे ना 1,500 2,000, आज उनसे जाके पूछ लो, अगर वो कोई बच्चा 45 पे भी पढ़ा था ना तो आज वो 70 प्लस में है। इसलिए क्योंकि उसने रेगुलर कंटिन्यूटी के साथ फॉलो किया, और जो रेगुलर फॉलो कर रहा है उसके 1 से 2 मार्क्स डेली बढ़ने ही हैं। हर हफ्ते वो अपने 5 मार्क्स या 3 मार्क्स भी बढ़ाता है ना, तब भी वो 10 हफ्तों में, 10 हफ्ते 8 हफ्तों में बड़े आराम से वो क्या पहुंच जाएगा, 1.5-2 महीने में अपने मार्क्स ले जाएगा वो 70 प्लस। ठीक है, तो गाइस देखते हैं टारगेट क्या है आप लोगों के। तो ये देखिए रिमेनिंग इंडियन बेस्ट प्लेयर्स मैंने आप लोगों को बता दिया। इसरो के आगामी मिशन, इसरो डीआरडीओ से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो उसने लिख के दिया है ना current affairs on science and tech, तो उसमें यही वाले क्वेश्चंस हैं डीआरडीओ से रिलेटेड, इसरो से रिलेटेड। तो 5-6 मिशन हैं जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, आप लोग जरूर से जरूर कर लें। और ऐसा कोई भी मत सोचना कि डायरेक्ट टेलीग्राम से कर लेंगे। बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जो अभी तक पछता रहे हैं, जिन्होंने पहले सिर्फ टेलीग्राम से टारगेट कंप्लीट किए, वीडियोस नहीं देखी, क्योंकि वीडियो में मैं आप लोगों को समझाता हूं कि कौन सा टॉपिक कैसे करना है, ऐसे ही नहीं है। ठीक है, Change name of cities and others, जिन चीजों के नाम चेंज हुए हैं, रेलवे का फेवरेट टॉपिक रहा है हमेशा से, मैं आप लोगों को प्रोवाइड भी करा दूंगा, हो सका तो लेक्चर भी प्रोवाइड करा दूंगा, ये जरूर से जरूर करना है, लेकिन इसका कंटेंट आप लोगों को जरूर से जरूर मिल जाएगा। लिख के याद किया करो जितनी भी चीजें हैं, ठीक है। नोटबुक बताते चलना, एक काम और कर लेना, मैं बता रहा हूं, आपके जो नोटबुक बना रखी है उसके 2 पेज या 3 पेज स्टार्टिंग के छोड़ दो और सबसे पहले वहां लिखा करो। अगर स्टैटिक जीके का टारगेट है तो स्टैटिक जीके के अंदर, और फिर अगली नोटबुक खोलो तो आपको जिससे पता रहे कि मैंने स्टैटिक जीके में ये ये टॉपिक्स कंप्लीट कर रखे हैं, पूरी बुक ना खोलनी पड़े। जैसे इंडेक्स देते हैं ना, ऐसे स्टार्टिंग में लिख दिया करो सब कुछ, ठीक है। अब यहां देखो, चेंज नेम हो गया, प्रमुख राजवंशों के संस्थापक आपको 10 दिए जाएंगे या 5 दिए जाएंगे, वो आपको याद करने हैं फिलहाल, और बहुत सिंपल होते हैं, बड़े आराम से आप लोग याद कर लोगे, ठीक है। और मैंने आप लोगों को बताया है कुछ ट्रिक्स अपनाया करो, कुछ लगाया करो कि हाँ भाई इसका यहाँ होगा, ठीक है, इसका ऐसे होगा, मतलब कुछ अपने तरीके से अगर लॉजिक बनाओगे ना अपने, तो आपको बहुत जल्दी से याद रह जाएंगे। क्लास 9th की एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 9 करना है, बल तथा गति के नियम। बस आपको ये पता होना चाहिए कि बल क्या होता है और गति के तीनों नियम। और देखो एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, वैसे मैं यहां बताना ही चाह रहा था उसे। क्वेश्चन आता है कि बल की परिभाषा किस नियम से आती है और बल का जो मैग्नीट्यूड है या फॉर्मूला है वो किस नियम से निकलता है, आपको बताना है। पहले नियम से, दूसरे नियम से ऑप्शन है, आपको जल्दी से बताना है कि किससे क्या निकलता है, बस आपको बता देना है। फिलहाल आपको देखो बल का पता होना चाहिए। अरे बड़ी सिंपल सी चीजें यार, मतलब आप बेसिक लाइफ में इन चीजों को समझो भाई, किसी चीज को धक्का देना या खींचना क्या कहलाता है, ठोकर मार दी किसी चीज से तो क्या होगा, ये सब चीजें आती हैं कि हाँ भाई तुमने बल लगाया इस पे, ठीक है, ये बल लगा रहे हो आप, ठीक है, लेकिन अगर ये डिस्प्लेस हो रही है तो वर्क होगा, अगर ये डिस्प्लेस नहीं हो रही है तो वर्क नहीं होगा। जैसे वर्क को कहते हैं, वर्क और फोर्स में क्या डिफरेंस है भाई? वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? Work is equal to force into displacement. अगर डिस्प्लेसमेंट का मतलब एक तरीके से आप समझ लो, अरे डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है दूरी एक तरीके से, ठीक है। इस चीज को अगर समझे, जैसे अभी आपने पिछले चैप्टर में पढ़ाई होगा डिस्प्लेसमेंट और दूरी में क्या डिफरेंस है, मैंने वीडियो भी सजेस्ट की थी आपको। अब अगर मान लो डिस्प्लेसमेंट यहां पे मल्टीप्लाई में है, तो हम कह रहे हैं कि भाई मैंने इस पे बहुत सारा क्या लगाया, बहुत सारा क्या लगाया, इस पे लोड लगा, मतलब बल लगा रहा हूं मैं, लेकिन ये अपनी जगह से हिल ही नहीं रहा है, मतलब पीछे कोई नहीं जा रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो। इसका मतलब फोर्स क्या हो गया, जीरो। ऐसा क्वेश्चन कई बार आता है कि एक आदमी है, वो क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, दीवार को बहुत तेजी से धक्का दे रहा है, लेकिन दीवार अपने स्थान से नहीं हटती है। कितना कार्य करा उसने, 1 घंटे तक, मतलब डेटा भी देगा आपको कि इतने घंटे ये करा। भाई जब वो अपनी जगह से हटी नहीं, विस्थापित नहीं हुई तो जीरो। और इसी तरीके से इसका फॉर्मूला होता है W बराबर FS cos theta, और कोस थीटा की 90 की वैल्यू कितनी होती है, 0 कोस थीटा में। और जब कोस थीटा की 90 की वैल्यू होती है तो इससे एक क्वेश्चन और पूछता है वो कि मान लो सर पे लेके आप कुछ लोड खड़े हो, क्या आप 15 न्यूटन का या 20 न्यूटन का वजन लेके खड़े हो, आप बताओ कितना कार्य किया, इस क्वेश्चन का भी आंसर देना। 20 न्यूटन का कुछ लेके आप खड़े हो, एक ही स्थान पे, हिले नहीं हो, वहीं पे खड़े हो, बताओ कितना कार्य किया, ऐसे क्वेश्चन वो पूछ लेता है, ठीक है। तो ये आपके लिए आ गया, 9th की एनसीईआरटी से आप कर लेंगे इस चीज को। इसके बाद आपको 10 एलिमेंट जैसे मैंने आपको याद किया कराए थे, याद है ना, है ही ली बेबस नो फैनी, 10 याद हो जाते हैं उससे। कैसे, है ही ली बे ब नो फैनी, ठीक है, ये हो गया है हीली बेवस नो फैनी से मैंने ये 10 याद एलिमेंट कराए थे। इनके एटॉमिक नंबर भी याद होने चाहिए, इनके नाम भी पता होने चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग के 30 तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बाद 20 तत्व और बचते हैं पूरी पीरियोडिक टेबल में, बस वो और इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग के 30 के 30 इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से आपको 20 याद कर, 10 से 20 तक याद करना है। 20 से 30 के लिए ट्रिक होती है सती वक्र में फैकोनी इक्वेशन, बड़े आराम से याद हो जाते हैं, वो नेक्स्ट डे आएगा आपका। फिलहाल आप लोगों को ये करना है। विभिन्न पदार्थों की स्थिति और कारण, ये आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है, कि हल्दी का पीलापन किसके कारण होता है, ठीक है, या प्याज का ये कैसे होता है। तो ये सारी सारी चीज़ें मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, ये आपको करनी है। मैं कहता हूं किसी की वीडियो देख के करो, लेकिन कंप्लीट करो टारगेट, बस ये वाला टारगेट कंप्लीट होना है, क्योंकि ये सारे टॉपिक्स वो हैं जो आपके साथ लगातार आएंगे। आगे आ रहा है दूरी मापने के कुछ मात्रक, लगातार आपको पता है, चाहे वो माइक्रोमीटर हो, चाहे वो नैनोमीटर हो, चाहे वो पारसेक हो, चाहे वो लाइट ईयर हो, मतलब प्रकाश वर्ष हो, इस तरह के बहुत सारी चीज़ें, चाहे वो फुट हो, ठीक है, फायदा, ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने पूछी जाती हैं, तो इन चीज़ों का आपको पता होना चाहिए। दूरी के सारे मात्रक, मनुष्य में होने वाले रोग एवं उनके कारक, मनुष्य में होने वाले रोग इनके कारक, ये 5 दिए हैं मैंने, 5 से 6 दिए हैं अभी, कि कौन सा रोग किसके कारण से होता है। जैसे पूछ लेता है मलेरिया किसके काटने से होता है, ठीक है, इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। मैथ्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर जिससे 2 नंबर का लगभग लगभग देखने को मिल जाता है, एक आध मीडियन आ जाती है, कहीं पे बहुलक आ जाता है निकालने, कहीं पे माध्य आ जाता है। मीन मोड मीडियन रेंज में आप सब लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज एक वीडियो बना रखी है मैंने 20 से 25 मिनट की, उस वीडियो को देख लो, आपका एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा। इसके प्रीवियस ईयर मैं प्रोवाइड कराऊंगा, आप एक एक क्वेश्चन लगा लोगे उसके, ठीक है। आप सिर्फ उस वीडियो को देख लो, फिर प्रीवियस ईयर लगा लेना, एक भी प्रीवियस ईयर छूट जाए तो मुझसे कह देना आके, ठीक है। 30 मिनट्स के अंदर आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ये 6 की 6 चीजें समझाई है मैंने, इसे कहते हैं, आपको पता ही होगा, समांतर माध्य, माध्य का और बहुलक, परास, रेंज, स्टैंडर्ड डेविएशन मानक विचलन, ठीक है, और एक ये होता है वेरिएंस। और घातांक एवं करणी जो पुराने स्टूडेंट हैं उन्हें सिर्फ आरएस अग्रवाल के एग्जाम्पल लगाने हैं। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हमारे पास अब ऐसा कंटेंट आ गया है कि हम चैप्टर आरएस अग्रवाल के एग्जाम, आरएस अग्रवाल के अलावा आपको डायरेक्ट उस चैप्टर के सिर्फ RRB group d 2018 में जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो वाले क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड कराया करेंगे। इंग्लिश मीडियम का कंटेंट आ गया है, घबराने की जरूरत नहीं है।
आपके लिए रीजनिंग में है water and mirror image, possible हो तो इसकी वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। एक नंबर का क्वेश्चन आता है, गलत कभी जिंदगी में मत करना। और बड़े कॉन्सेप्ट हैं, बड़े सिंपल से, मतलब कुछ भी नहीं है। अब देखो जैसे घड़ी है, ये भाई घड़ी है, अब मान लो मैं कह रहा हूं 3 बज रहे थे, तो अब बच्चे रटते हैं कि 12 बजे था कि 18:30 था। अब एक बात बताओ, जब मैंने यहां मिरर रखा, आप खुद बताओ ये वाली जो सुई है ये इधर आएगी कि नहीं आएगी मिरर में? आपको पता है ना, दाएं का बायां दिखता है, बाएं का दायां दिखता है, इतना तो पता होगा। अब जब ये 3 था तो यहां 9 बजे, तो इसका मतलब फॉर्मूला क्या बन गया, 12 बजे में से अगर आप घटा दोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, मिल जाएगी उसकी क्या, मिरर इमेज। इस तरह से और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, मैं आप लोगों को वो वाले क्वेश्चंस प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग कर लेना, ठीक है, वीडियो भी आ सकती है। अब मिरर इमेज के अलावा वाटर एंड मिरर इमेज, यार घातांक एवं करनी यहां जोड़ दिया मैंने, बेवकूफ हूं, ठीक है। घातांक एवं करनी यहां नहीं है, यहां है घातांक एवं करनी, यहां भी लिख दिया मैंने। यहां पे एनालॉजी करना है, ठीक है, एनालॉजी की जो थ्योरी चल रही है उस चीज को आपको कंप्लीट करना है। मैं आप लोगों को 1 से 2 पेज और दूंगा, वो थ्योरी कंप्लीट करनी है, फिर उसके बाद इसके क्वेश्चंस लगाएंगे। तो एनालॉजी की थ्योरी और वाटर और मिरर इमेज, क्योंकि छोटा सा चैप्टर है, ठीक है। इसके अलावा एक प्रीवियस ईयर का आप लोगों को सेट लगाना है ऑफलाइन, जो मैं प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। इतना करना है, ये 50 क्वेश्चंस का होगा या 75 क्वेश्चंस का होगा, इसकी घबराने की जरूरत नहीं है। आपको धीरे धीरे ये टारगेट मैं प्रोवाइड कराऊंगा। कल मेरा मानना यह है कि बस आप पूरे दिन बिजी रहो। इस टाइम पे अगर आप पूरे दिन बिजी नहीं रहते हो ना, अगर इधर उधर टाइम मिल रहा है आपको गर्लफ्रेंड से बातें करने का, अगर गर्लफ्रेंड से बातें करने का टाइम मिल रहा है ना आपको इस टाइम भी, तो फिर आपको सोचने की जरूरत है एक बार और। अगर आप 80 पे पढ़े हो तो बिल्कुल गर्लफ्रेंड को टाइम दो, क्योंकि आपने पहले अपनी पढ़ाई को भी ध्यान दिया है, ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ाई को ध्यान नहीं दिया। चलो फिर ठीक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आप लोगों को जितना ज्ञान देना था दे चुके, अभी फिलहाल बस मैं यही कहूंगा कि इससे बेस्ट चांस नहीं है। 1 लाख नौकरी कभी जिंदगी में नहीं आएंगी। आपने खबरें पढ़ी होंगी कि कितनी बुरी बुरी खबरें आ रही हैं, बिना गार्ड के ट्रेन चल रही है, बिना लोको पायलट के ट्रेन चलेंगी, मेट्रो चली रही है, ठीक है, गार्ड का तो काम खत्म ही होने वाला है। गेट जितने थे ना, गेट मैन की जो जॉब होती थी Group D में, सब खत्म, कुछ नहीं रह गया है। तो इतना आप समझ लो कि सारी चीजें जाने वाली हैं, इसलिए एक बार एंटर कर जाओ, जिंदगी भर सही रहोगे। चलो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। टारगेट जरूर कंप्लीट करना, रोज 2 से 3 मार्क्स का टारगेट है। जिनके पास टेस्ट सीरीज नहीं है, टेस्ट सीरीज परचेज कर लो, इस टाइम बेस्ट मौका है। 280 रुपए में आपको वो बुक भी मिल जाएगी और आपको टेस्ट सीरीज।